Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, LG ने 2023 के काफ़ी सारे 4K TV model Indian market में लॉन्च कर दिए हैं, जिनके वीडियो ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, सभी वीडियो के लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएंगे। काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि LG के 2023 के 32 इंच के स्मार्ट टीवी मॉडल कब लॉन्च होंगे। तो LG ने 2023 के दो 32 इंच के smart TV model Indian market में लॉन्च कर दिए हैं। तो चलिए जानते हैं LG के इन टीवीज़ की सारी डिटेल्स। तो फ्रेंड्स, LG ने 2023 के 32 इंच के दो smart TV model Indian market में लॉन्च किए हैं। LG 32LQ640BPTA, LG 32LQ645BPTA। LG की LQ series last year 2022 की सीरीज है, इसी के अंडर में ये टीवी लॉन्च किए गए हैं। LG के 2023 के 32 इंच के स्मार्ट टीवी मॉडल से अगर इन टीवीज को कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे कुछ अपग्रेड आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर LG ने जो ये दो स्मार्ट टीवी मॉडल लॉन्च किए हैं ये आपको काफ़ी कंफ्यूज कर देंगे, क्योंकि इन टीवी की बिल्ड क्वालिटी, लुक्स, डिज़ाइन, इनके सारे फीचर्स, इनकी सारी स्पेसिफिकेशंस 100% सेम टू सेम दी गई हैं। एक भी छोटा सा भी डिफरेंस इनमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। इवन इनका जो एमआरपी है, इनका जो सेल प्राइस है, जो मार्केट प्राइस है, वो एग्जैक्टली सेम टू सेम दिया गया है। कोई भी डिफरेंस यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर पता नहीं LG ने ऐसा क्यों किया है कि एक सेम स्पेक्स के साथ में, सेम डिज़ाइन के साथ में, सेम प्राइस के साथ में दो टीवी मॉडल लॉन्च किए हैं। कभी-कभी इस तरीके के जब दो टीवी मॉडल लॉन्च किए जाते हैं तो ऐसा लगता है कि एक आपको ऑफलाइन मार्केट में मिलेगा, एक आपको ऑनलाइन मार्केट में मिलेगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। ये दोनों ही टीवी मॉडल आपको ऑनलाइन में भी देखने को मिल जाएंगे और ऑफलाइन में भी देखने को मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी कंफ्यूज करने वाले हैं। हालांकि ये दोनों ही टीवी 100% सेम है। तो आगे जितनी भी सारी डिटेल्स मैं आपको बताने वाला हूँ वो इन दोनों ही टीवी की डिटेल है, दोनों ही टीवी पे वो एप्लीकेबल होती हैं। LG ने लास्ट ईयर 2022 में एक 32 इंच का फुल एचडी वेरिएंट भी लॉन्च किया था, 32LQ6360BPSA, जिसमें काफ़ी मोटे मोटे, काफ़ी थिक बेजल दिए गए थे। उसके अलावा 3-4 वेरिएंट और लॉन्च किए गए थे जो कि एच डी रेडी वेरिएंट थे और उनमें थोड़े से स्लिम बेजल दिए गए थे compare to full H D variant. हालांकि जो एच डी रेडी वेरिएंट थे तो उसमें भी थोड़े से बेजल ज़रूर देखने को मिलते थे। यहाँ पर जो ये 32 इंच का टीवी मॉडल फिलहाल लॉन्च किया गया है तो इसमें काफ़ी स्लिम बेजल आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि LG के 4K variant है UR8020, UR8040, UR8050, तो उसके जैसे ही यहाँ पर काफ़ी स्लिम बेजल इस टीवी में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा build quality, looks and design में यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। यहाँ पर इस टीवी का पैनल टाइप LG ने डिस्क्लोज नहीं किया है, लेकिन 32 इंच के जितने भी स्मार्ट टीवी मॉडल हैं LG के सभी में आईपीएस पैनल ही जनरली देखने को मिलता है। LG के फिलहाल जो भी टीवी मॉडल मार्केट में आए हैं सभी में आईपीएस पैनल ही देखने को आ, मिला है। कुछ लोगों ने टीवी परचेज किए हैं, उन्हें भी आईपीएस पैनल ही मिला है। मैंने कुछ टीवी शोरूम में जाकर चेक किए थे तो सभी में आईपीएस पैनल ही दिया गया था। अब आगे हो सकता है कि वीए पैनल भी किसी किसी टीवी मॉडल में देखने को मिल जाए, तो वो फिलहाल यहाँ पे कंफर्म नहीं है। यहाँ पर इस टीवी में एचडी रेडी रेजोल्यूशन दिया गया है, यानी कि 1366 इंटू सेवन 68 पिक्सल्स रेजोल्यूशन यहाँ पर मिल जाता है। डायरेक्ट एलईडी बैकलाइट टेक्नोलॉजी दी गई है, 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया गया है, एच डी आर टेन का सपोर्ट दिया गया है, एक्टिव एच डी आर टेक्नोलॉजी दी गई है जो कि scene by scene, frame by frame picture quality optimize करके दिखाती है। एच एल जी का सपोर्ट भी यहाँ पर मिल जाता है। lg के 2023 के फिलहाल जितने भी टीवी मॉडल लॉन्च किए गए हैं सभी में ए फाइव जनरेशन सिक्स प्रोसेसर दिया गया है, लेकिन इस टीवी में जो अभी ये लॉन्च हुआ है 32 इंच का वेरिएंट, तो इसमें ए फाइव जनरेशन फाइव प्रोसेसर दिया गया है जो कि lg के लास्ट ईयर के 2022 के सभी वेरिएंट में देखने को मिला था। तो ये टीवी भी लास्ट ईयर की सीरीज के अंडर में ही लॉन्च किया गया है, तो इसीलिए यहाँ पर ए फाइव जनरेशन फाइव प्रोसेसर दिया गया है। इस टीवी के ऑडियो सिस्टम के बारे में बात करें तो यहाँ पर 16 वॉट का ऑडियो आउटपुट दिया गया है। लास्ट ईयर के जो इसी सीरीज के टीवी मॉडल थे L G L Q five seven zero five seven three, तो उनमें टेन what का ऑडियो आउटपुट दिया गया था, लेकिन यहाँ पर जो है सिक्सटीन what का ऑडियो आउटपुट दिया गया है। तो ऑडियो आउटपुट जो है वो यहाँ पर इंप्रूव किया गया है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। और यहाँ पर जो है क्लियर वॉइस प्रो टेक्नोलॉजी का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। 5.1 चैनल वर्चुअल साउंड टेक्नोलॉजी का सपोर्ट भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। H G I G gaming profile का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। गेमिंग डैशबोर्ड भी आपको देखने को मिल जाएगा। डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट दिया जा रहा है, ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट दिया जा रहा है, ब्लूटूथ सराउंड रेडी फीचर यहाँ पर मिल जाएगा, यानी कि lg के दो ब्लूटूथ स्पीकर आप एक साथ इस टीवी के साथ में कनेक्ट करके सराउंड साउंड जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर मीरा कास्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, बिल्ट इन क्रोम कास्ट मिल जाएगा, Apple AirPlay, Apple home kit, Apple AirPlay 2 का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो है कोई भी वॉइस सर्च फीचर फिलहाल आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इस टीवी के साथ में जो स्टैंडर्ड रिमोट कंट्रोल है, जो कन्वेंशनल रिमोट कंट्रोल है, वही देखने को मिलेगा। मैजिक रिमोट कंट्रोल यहाँ पर नहीं दिया जा रहा है। हालांकि अलग से अगर आप मैजिक रिमोट कंट्रोल परचेज कर लेंगे तो lg का थिनक्यू ए आई और जो एलेक्सा का फीचर है वो आप इस टीवी में यूज़ कर पाएंगे। lg ThinQ की जो ऐप है उसके थ्रू आप जो है वॉइस सर्च यहाँ पे कर सकते हैं, उसके थ्रू भी आप टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो lg का जो मैजिक रिमोट कंट्रोल है वो यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा, वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। इसके अलावा जितनी भी ओ टी टी ऐप्स हैं, YouTube, Netflix, Prime Video, Hotstar, Zee five, Voot, Sony Liv जैसी सारी ज़रूरी ऐप का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। वेब ओ एस वर्जन जो है वो यहाँ पर दिया जा रहा है वेब ओ एस 22, और अभी जो 2023 में टीवी मॉडल लॉन्च हुए हैं उनमें वेब ओ एस 23 दिया गया है, तो उनमें बहुत ज़्यादा कोई ऐसा खास फ़र्क बेसिकली नहीं है। और जो मेटा टेक्नोलॉजी 2023 के टीवी में दी जा रही है उसका सपोर्ट भी इस टीवी में नहीं दिया गया है। कनेक्टिविटी पोर्ट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर तीन एच डी एम आई पोर्ट दिए गए हैं। लास्ट ईयर के जो 32 इंच के टीवी वेरिएंट थे उनमें दो एच डी एम आई पोर्ट दिए गए थे। H D M I E ARC का सपोर्ट भी यहाँ पर दिया जा रहा है। दो यहाँ पर यू एस बी पोर्ट दिए जा रहे हैं। लास्ट ईयर के वेरिएंट में एक ही यू एस बी पोर्ट था। एवी पोर्ट यहाँ पर दिया जा रहा है, एथरनेट R J forty five LAN port दिया जा रहा है, डिजिटल ऑप्टिकल ऑडियो आउट भी यहाँ पर दिया जा रहा है। तो सारे ज़रूरी कनेक्टिविटी ऑप्शंस यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। इस टीवी के प्राइस के बारे में बात करें तो इसका एम आर पी है twenty thousand nine hundred ninety rupees. हालांकि इसका जो सेल प्राइस है वो lg ने डिस्क्लोज किया है फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़, और ये आपको थोड़े से और कम प्राइस में मार्केट में देखने को मिल जाएगा। आप मानकर चलिए कि ये चौदह हज़ार रुपये की रेंज में आपको मिल जाएगा।
और ऑफलाइन स्टोर में अगर आप ये टीवी परचेज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको साढ़े बारह परसेंट का कैशबैक भी देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप एक 32 इंच का स्मार्ट टीवी मॉडल परचेज़ करना चाहते हैं तो डेफिनेटली ये टीवी आप कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि अगर देखेंगे तो बजट कैटेगरी के जो 32 इंच के टीवी मॉडल हैं वो भी आपको ग्यारह, बारह, तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज में मिलते हैं अलग अलग ब्रांड के, और उतने ही प्राइस में आपको एक प्रीमियम ब्रांड का स्मार्ट टीवी देखने को मिल रहा है। तो I think ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। हालांकि इसके साथ में अगर मैजिक रिमोट कंट्रोल दिया जाता तो और ज़्यादा बेटर होता, लेकिन यहाँ पर आपको जो है मैजिक रिमोट कंट्रोल अलग से परचेज़ करने का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको वो उसके फीचर वगैरह अगर आपको यूज़ करना है, वॉइस सर्च फीचर अगर आपको यूज़ करना है तो मैजिक रिमोट कंट्रोल आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी LG के रिमोट कंट्रोल में जो कर्सर का ऑप्शन आता है, कहीं भी आप माउस की तरह उसको जाकर क्लिक कर सकते हैं, तो वो भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन LG के टीवी में मिल जाता है अगर मैजिक रिमोट कंट्रोल उसके साथ में है तो। तो I think ये टीवी काफ़ी बढ़िया है। हमेशा से देखने को मिलता था कि LG के जो 32 इंच के टीवी मॉडल होते थे उसमें काफ़ी थिक बेजल, काफ़ी मोटे मोटे बेजल दिए जाते थे, जो कि एक अच्छी चीज़ नहीं लगती थी। लेकिन LG ने जो है यहाँ पर थोड़ा सा अपग्रेड अप किया है, थोड़े से स्लिम बेजल आपको देखने को मिलेंगे। जो लास्ट ईयर के वेरिएंट थे उनके कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा स्लिम बेजल यहाँ पर दिए गए हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड शेयर, और अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।